दोस्तो आज के इस वीडियो में हम Realme के उन सभी फॉन्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनके अंदर अप्रेल का अपडेट देखने को मिल चुका है और दोस्तो जिन फॉन्स के बारे में हम बात करने वाले हैं उनकी लिश्ट की अगर बात की जाए तो वो 13 ऐसे फॉन हैं जिनके अंदर हमें अप्रेल का अपडेट देखने को मिल चुका है अगर आपके पास इन 13 फॉन में से कोई भी एक अगर फॉन है तो आप डिरेक्टली रियल्मी की ओफिशल वेबसाइट पर जाके इस अपडेट को डाउनलोड कर सकते हैं या आप OTA अपडेट का वेट कर सकते हैं खेर दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इन सभी तेरे फॉन्स के बारे में डिटेल्स में बताऊँगा कि आपको किस फॉन के अंदर क्या अपडेट देखने को मिला है क्या बड़े चिंजिस देखने को मिले हैं तो चलिए फाइनली वीडियो को शुरू करते हैं अपडेट देखने को मिला है उसके अपडेट के अगर अपडेट की बात की जाए तो इसके अंदर आपको कुछ खास देखने को नहीं मिलेगा अप फाइनली बात करते हैं सेकेंड नमबर पे तो सेकेंड नमबर पे आता है रियल्मी 3 तो दुस्तो रियल्मी 3 के अंदर 18 अपरेल 2020 को ये अपडेट रिलीस किया गया था और दुस्तो अगर इसके चेंजिस की बात की जाए तो इसके अंदर आपको अपरेल का रियल्मी 3 प्रो के अंदर तो उन सभी को फिक्स किया गया है और उसके अलाब अगर यहां खास बात की जाए तो इसके अंदर आपको इस अपडेट को इंस्टोल करने के बाद आपको रियल्मी 3 प्रो के अंदर एक extra features देखने को मिलेगा जो कि Doc Vault ID के नाम से देखने को मिले दोस्तों रियल्मी 3 प्रो के अंदर अप्रेल का जो अप्डेट रिलीस किया गया है और अगर इसके चेंजेस की बात की जाए तो इसके अंदर आपको केवल सेक्योर्टी पेज लेवल देखने को मिला है बाकि जो भी थोड़े बहुत बग्स वगर थे उनको फिक्स किया ग अगर नेश्ट फॉन की बात की जाए तो वो है रियल्मी 5 रियल्मी 5 जो अप्रेल का अप्डेट रिलीस किया गया था वो 24 अप्रेल 2020 को किया गया था और इसके चेंजेस की बात की जाए तो इसके अंदर आपको सेक्योर्टी पेज लेवल 2020 का देखने को मिलेगा जो की अगर नेस्ट फॉन की बात की जाए तो वह है रियल्मी 5S और तो रियल्मी 5S के लिए जो अप्डेट रिलीज किया गया था वह 28 अपरेल 2020 को किया गया था और इसके अंदर भी आपको अपरेल 2020 का सिक्योर्टी पेज लेवल देखने को मिलेगा और बाकी जो थोड़े बहुत अपरेल 2020 का देखने को मिलेगा और बाकी सिस्टम के अंदर थोड़े बहुत बग्स वगरा थे उनको फिक्स किया गया है जैसे कि PUBG गेम्स को लेकर काफी लोगों को वोईस को लेकर काफी जाता परिशानी आ रही थी और साथी साथ दोस्तों के लिए काफी सारे इंप्रूम और दोस्तों फाइनल अब बात करते हैं रियंद में की ख्राफ्स के वारे में तो दोस्तों समुद्दै आप गेर हैं और दोस्तों साप वीडियो को pause करके इन सबी को read कर सकते हैं और बाकी थोड़े बहुत system bugs वगरा थे जैसे की WhatsApp, PUBG, Facebook वगरा को लेके तो इन सबको भी इस update के बाद fix कर दिया गया है Realme C3 के अंदर तो दोस्तो Realme C3 अगर आपके पास है तो ये आपके लिए काफी बहतर update हो सकता है अगर application की बात की जाए तो इसके अंदर भी आपको Doc Vault ID का feature देखने को मिलने वाला है इस update को install करने के बाद और दोस्तो अगर बाकी changes की बात की जाए तो इस phone के अंदर भी आपको काफी सारे bugs वगरा देखने को मिलते हैं तो उन सभी bugs को fix कर दिया गया है जैसा की Realme 3 Pro के अंदर आपको देखने को मिलते थे और दोस्तो आप फाइनली बात करते हैं नेक्स्ट फॉन के बारे में तो वो है Realme X2 Pro और दोस्तो Realme X2 Pro के लिए 17 सपरेल 2020 को इस update को release किया गया था और अगर दोस्तो इसके changes की बात की जाए तो इसके अंदर आपको सबसे पहले security page level 2020 का देखने को मिलेगा और साथी साथ यहाँ पर charging animation के अंदर भी आपको update देखने को मिलेगा और साथी साथ दोस्तो अगर camera की बात की जाए तो camera के अंदर आपको काफी सारा improvement देखने को मिलेगा जो की HDR shooting को लेकर है और दोस्तो फाइनली अगर बात करते हैं इसके और changes के बारे में तो यहाँ आपको systems के अंदर काफी सारे bugs वगरा देखने को मिलते थे जैसे की PUBG को लेकर तो उन सब को भी इस update के अंदर fix कर दिया गया है और दोस्तो फाइनली अब बात करते हैं last phone के वारे में जो की Realme X50 Pro है और दोस्तो Realme X50 Pro के लिए 30 April 2020 को इस update को release किया गया है और settings के अनदर दोस्तो अगर बात की जाए तो settings के अंदर आपको vivid moon to screen color啊 mode का एक extra option देखने को मिलने वाला है और दोस्तो अगर बाकी changes की बात की जाए तो वो camera से related है, camera के अंदर आपको काफी optimization को लेकर भी इस update के अंदर काफी improvement आपको देखने को मिलने वाला है तो यह थे रियलमी के वह सभी फॉन जिनके अंदर हमें अप्रेल का अप्डेट देखने को मिल चुका है अगर आपके पास इन मैं से कोई सभी फॉन है तो आप मुझे कमेंट करके बताएए कि आपके पास कौन सा फॉन है तो आप बिना वेट करें, Realme की Offshell वेबसाइट पर जाकर इस अबडेट को डाउनलोड कर सकते हैं, यानि कि अपने फॉन की अबडेट को डाउनलोड कर सकते हैं, और मैनौली अबडेट कर सकते हैं, आपको OTAE अबडेट को वेट करने की बिल्कुल भी जरूद नहीं है। खर यह आप डेपेंट करता है कि आप OTA अपडेट का वेट करते हैं या मैनौली अपडेट करते हैं तो दोस्तो फिलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीज़े शेर कीज़े और साथी सा चैनल को सब्सक्राइब बिल्कूल नह बोना तो चलिए फिलाल इस वीडियो को और मेलते हैं एंसी एक और मज़िदार वीडियो के साथ